हेलो एवरिवन देखिए अब हम करते हैं example 3.8 देखो इसमें क्या कहते है कहते है दा फॉर आम्स ओफ विट्स्टोन ब्रिज इन फिगर 3.26 इस फॉलॉइं रिजिस्टेंस जो है हमारा ऑब के क्रोद सांडरोप का हैं रिजिस्टेंस बी ऑम्स ओर्स यह आपका 10-न ओमust और टीचलिकर नाइवर 0-1 का किटना वहारा यह 5 ओमउं का है और Wakat brokers बनाएवा ऐसे जा不對 इसमें क्या पूछ रहा अब देखो जड़ा कई मच्चों के दिमाग में या आता है कि अगर वीड स्टोन ब्रीज है तो यहां पर तो करंट 0 होता है यह हमने पड़ा है देखो वह कंडिशन है किसकी बैलेंस वीड स्टोन ब्रीज की बैलेंस वीड स्टोन ब्रीज क्या होता है अगर मालीजिए यह आरवन है आपका और यह वाला आरटू है और यह वाला क्या है और यह वाला क्या है आरफोर है तो अगर आरवन भाई आरटू आता है और आरफोर यह एक्वल हो अगर तब तो ह की बैलेंस विस्ट्वन है जिसके उसमें हम बोलते हैं कि यहां पर जो करंट होगा वह दिएज्व होता है तो पहले हम यहीं देख लिएगा है उद्र कहीं जिरो तो नहीं तो हमने क्या देखा एप हुंडर्ड है हमने सिक्स्टी किया और इसकोल टू में आर यह 5 बाइव हैं तो इस प्री तो है नहीं होगा इतने बात तो प्रस प्रस लिए आपको किसमें I.G. 0 नहीं होगा अब पहीं बच्चों के मैंने में आता है कि sir, this upon me this and this upon me this लेकिन कई जगे तो this upon me this भी होता है, this upon me this भी होता है बिल्कु सही बात है चाहे 1 by R3 कर तो चाहे R2 by R4 को check कर लो या फिर R1 by R2 R3 by R4 को check कर लो क्योंकि NCRT में तो यह है R1 by R2 वाली कहानी और अगर आप अलग reference book में देखोगे न तो वहाँ पर आपको मिलेंगी कि जैसे r1 by r3 भी किया हुए मतलब 10 अकॉन में 10 भी किया हुए और 10 अकॉन में 10 तो दोनों केस में ही सही है आपका देखो मैं आपको ने एक कहानी यहां से बता जिता हूँ जैसे यह है ठीक है इस तरीके से चोटा सा बना रहा हूँ मैं ठीक है और यह एक अध्यावन मिटल लगावा जैसे मालो यहाँ पर यह 8 है यह 4 है और यहाँ पर मालो कितना है यह 6 है और यह 3 है ठीक है अब हमें मालो इसमें क्या गरना है बैलें विस्टों बिश की कंडिशन देखनी है ठीक है देखो 8 by 4 है और equal to 6 by 3 है तो यह 3 2 दा 6 और 4 2 दा 8 तो ब्राबबरी हो रहा है ठीक है लेकिन अगर मैं दिस अपॉन में दिस करोंगा तब भी ब्राबबरी रहेंगे तो यह कानी इसलिए दिस अपॉन में दिस करके देखो ठीक है देखे 8 by 6 और 4 by 3 तो देखो यह 4 by 3 है तो यहां भी 4 by 3 है 2 4 दा 2 3 दा 6 तो 4 by 3 4 by 3 में पर यह है कि इक्वल तो आ रहे है ना ठीक है ना तो बैलें विस्टों बिश की कंडिशन में चाहे 8 by 4 करके देखो 6 by 3 करके या फिर 8 by 6 या 4 by 3 करके देखो आपकी इच् इसके कोश्चन में हम के वील अप्लाई करेंगे तो देखो जरा हम सबसे पहले इसमें कर लेते हैं यह वाली जो है हमारी लूप यहां पर चला लेते हैं इसमें इस तरीक के से ठीक है तो यहां पर अगर मैं यह चला रहा हूं सोल्यूशन में चलते हैं देखो मैं यहां पर आप कहहें चलाते हैं करंट की ड्रेक्शन यह इस वली ब्राच में हम देखें तो यहां पर यह प्लस होगा यह माइनस पो पोजिति नेगिटिव जाता है इधर भी यह जो करंट ऐसे जा रहा है यह डिरेक्शन इससे देखना आपने यह प्लस यह माइनस ठीक है इधर करंट अगए ऐसे तो यहां पर फ्लस आया फिर यह फिर फ्लस आया फिर ऐसे चलेंगे तो यहां पर प्लस का साइनग कर हो दाए तो हम यहां पर लिखते हैं प्लस का 100 I1 यह voltage हो गई यहाँ पर फिर इसके क्रोस देखते हैं प्रस का साइन कर ओर है resistance है 15 का और current है IG के अंदर फिर ऐसे हैं हम साइन आएगा minus का कर जो resistance है वो है 60 का और current है I2 का and equal to 0 अभी इसमें कोई EMF नहीं आया दो कोई बात नहीं यह चीज आई समझ में बताओ ठीक है अब यहां से ना आप क्या करो इसमें ना कुछ comment लेता कि छोटा नंबर हो जाए 5 comment लेते हम यहां से देखो 5 comment लिया दो इसमें यह 12 I2 equal to 0 के ऐसे आगे देखो ना यह 5 यह 0 के नीचे जाएगा जीरो पॉन में 5 आएगा तो यह 0 होगा तो ऐसे आए यह 0 ठीक है इसको मालो आप first equation अब देखो जरा दूसरी लूप कहां चलाएंगे इसमें हम दूसरी लूप यहां चला दो इसमें इसको आ ऐसे चला लो ऐसे चला लो अपकी इच्छा है मैंने यह यहां से बी बीडीसीबी ऐसे चला दी मैंने ठीक है या फिर डीसीबी ऐसे चला दी ठीक है पहले अब साइन लगा हुए यहां पर यहां प्लस नियुक्त प्लस आएगा यह तो इसमें हम लिखते हैं यहां पर इन प्लोज्ड मैश कोंसी लिए हमने यह डी सी बी डी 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 सी बी ऐसे ले लिए हमने ठीक है तो इसमें देखो जड़ा डी सी से चला आएगा सबसे प्लस का साइन आएगा और रिजिस्टेंस ए फाइव और करंट इसमें आई टू प्लस में आई समझ रहों कैसे लिखा है सब्सक्राइब होता है यहां वॉल्टेज इसके क्रोस देख रहे हैं क्या आगया आर और यह आई समझे रहों वीजिकल आई यार होता है ना तो आई आर वी आगया यह हमारा ठीक है फिर हम कैसे गए ऐसे चल रहे है ना लूप हमारी फिर यहां गए हम तो माइनस का साइन पहले माइनस आ गया रिजिस्टेंस है 10 और करंट है इसमें आईवन माइनस में आई जी का फिर ऐसे आए हम क्योंकि ऐसे चलते हुए यहां पर पहुंचे तो पहला साइन प्लस का और रिजिस्टेंस है इसके क्रोस 15 ओम का और करंट है इसमें आई और यह एक वल्टू जीर ब्लस यह 15 का इच आ तक समझमें अब देखो चैंगा है और यहां प्र लेसी ऐसे अनल आई ग्लो फिव तो लमन यह तो लेशक्ति यह तो प्लस यह लोग और यह वाए कि फिद लोग यहां फाइव सिक्स जा थर्टी तो 6 आईजी माइनस 5 टू जा यह आगया आपके पास ठीक है और यह 5 जीरो के नीचे जाएगा तो 0 ही बन जाएगा तो यहाँ पर क्या आगया है आपके पास आईटू प्लस में 6 आईजी माइनस में 2 आईवन इक्वल टू में क्या आगया आपके पास 0 आगया एतनी बात ठीक है इसको आप माल लो अपनी 2nd equation ठीक है अब देखो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो ना इनमें equation में 3 variables आ रहे है आईवन आईजी आईटू यहाँ पर भी तो यहाँ पर लिखते हैं हम इधर यहाँ लिखते हैं देखो in closed mesh यह तो rough work था आपका ठीक है देखो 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 in closed mesh क्या लिए हमने यह a d c a तो a d c a ऐसे चला ज़िए हमने लूब ठीक है कीसबने लिखते हैं देखो current आहे जा रहा है plus minus है इधर भी current है प्लस-minus है और यह वля minus है और यह प्लस है ठीक हैं तो यहां पर देखो यहां से चल ले हैं हम तो plus ka sign करो रहा है और जो resistance है ओ 60 ए current है i2 फिर आगे इसरे 5 और current है इसमें I2 प्लस में IG फिर आगे हम गए तो यहाँ पर कुछ नहीं है सिरफ यह EMF है तो यह पहले साइन माइनस आ रहा है तो माइनस का 10 इक्वल टू में 0 ऐसे करते हैं हम ठीक है तो जिसको नहीं पता यह थोड़ा सा आप KVL वाला टॉपिक देख लेना ठीक है वो आपको मिल जाएगा हमारी जो रेजिस्टर वाली वीडियोज है ठीक है 12 का सारा आपका जो है स्लेवर हमने कम्लीट करवाया हुग है ठीक है तो यहाँ पर देखो जड़ा यह आगा आपके बाद 60 I2 प्लस में 5 I2 प्लस में 5 IG माइनस का 10 इज़िक पर दूमें 0 ठीक है यहाँ पर अगर आप देखोगे यह तो हो गया हमारा कितना हो गया यह 65 I2 65 I2 आ रहे है ठीक है और यह प्लस में क्या लाएगा हमारा 5 IG और इज़िक पर दूमें यह 10 ठीक है या अभी मैं इसको माइनस टैनी रहने देता हूँ ठीक अब देखना इससे फाइव को मन लेते हैं यहाँ पर फाइवन जा फाइव त्री जा शिस्टीन और यह आए गया वन तो आई जी रह जाएगा तिरफ और यह टू जा तैन एंड इकवल जीरो अब यह जीरो की इसको बहुत फाइदा होगा आपको यहां से मैं आई जी की वैल्यू निकाल लेते हैं तो यह टू इदर जाके प्लस का और यह माइनस का 13 अब क्या करूंगा मैं इसको फुट फॉर्ड इन फर्स एंड सेकें उससे क्या होगा देखो आई जी की वैल्यू जब यहां पर मैं आई टू की टम्स में आ जाएगी ठीक है तो उव्यसी बात है यहां दो वेरीबल रह जाएगा यहां भी सेम यही कहां नहीं होगी जैसे हमने पहले भी किया है कुश्चन में ठीक है तो दिखो ज़रा यहां पर अगर आपको यह दिख रही है ट्वंटी आई वन है फिस्ट इक्वेशन के है हमारी ट्वंटी आई वन प्लस में ठीग यहां पर अगर आप देख पा रहे हो तो यह है पुमाइनस में थर्टीन आई टू ठीक है और माइनस का यह है आपके पास वैल आई टू एतनी बात बता तो इसमें दिक्कत है तो ठीक है और एकवल डू यह जीड हो गया और माइनस यह 133 दा 39 I2 और यह माइनस का 12 I2 इस इक पर देखो यह कितना आ आगया आपके बाद 20 I1 और माइनस माइनस यह प्लस हो जाएगा साइन विच इस गेटर माइनस का साइन आएगा तो 9 और 2 11 314 15 51 I2 तो यह हो गया और यह 6 इदर जाके क्या हो जाएगा माइनस का 6 हो जाएगा यह हमारी एक्वेशन मान भी हमने ठीक है अब सेकिन में पूट करो देखो सेकिन क्या है हमारे पास यहां यह है आई टू प्लस में 6 आई जी और आई जी की वैली उपर हमने देखिए तो माइनस में 13 I2 है और माइनस का यह कितना है हमारे पास 2 I1 एक्वेल टू में 0 तो एक ले नहीं यहां पर प्लस माइनस के साइन की धियान रखना है इन में गढ़बढ होते है में नीजी ठीक है है तो यहाँ पर देखो यह आगया आई टू प्लस में सिक्स्टू दा ट्वैल माइनस में थर्टीन सिग्जा कितना अप्ताब के बाद सेवन्टी एट आई टू ठीक है न यहीं होता है और यह आगया माइनस का टू आई वन इक्वल टू में जीरो अब देखो ज़रा यहां पर अगर आप देखोगे यहां माइ मैं इसको इसको मैं ऐसे कर देखता हूँ बेसाओ यह प्लस का माइनस का चाहिए वाले तो थेक्वल टू अब यह एक लिए हो तो यह तो अग्वेसे भी हो गया अब ब्लस का टू अब मैंस अब नहीं सकता हूँ अगर दिहां से मैं देखुणगा एक्वेशन ऐसे थी ना पहले तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं ना देखो कि टू आई वन प्लस में 77 आई टू इस इक्वल टू में 12 यह तम इधर लिया यह तो जब आप क्या करते हो अधला गुद्ली करते हो ना इक वल्टू में तो स्फिट साइन चेंज करने की दूरत में पूरी टम यह इध इसे सौल करेंगे ठीक है ना इसमें क्या होगा अगर हम आई टू की वैल्यू निकाल लेते हैं तो इसको यह तो इसे होगा अगर इधर ट्वंट्य होना चाहिए तो इन्टू में इसको 10 कर देते हैं तो यह तेखो कितना आएगा 20 आई वन प्लस 770 आई टू इस इक्वल ट 20 आगया हमारा ठीक है तो यह वाली जो है हमारी एक्वेशन यह ठीक है ना इसको इसको अगर इसको मैं मान लेता हूं यह सी एक्वेशन तो स्रॉंग ए एंड़ सी ठीक है यूजिंग एलिमिनेशन मेटर तो देखो जरा हम फाइंड करते हैं हम देखो उपर है हमारी एक्वेशन है 20 आई वन माइनस का 51 आई टू इस इक्वल टो मैं माइनस का 6 और जो सी एक्वेशन है वह हमारी 20 आई वन प्लस में 770 आई टू एन इस इक्व तो फ्रेक्टिंग हो जाएगा इसमें ठीक है ना यह माइनस होगा यह माना तो यह हाँ पर आप देखोगा यह कट गया माइनस माइनस यह प्लस हो जाएगा साइंड विचिस ग्रेटर तो यह आदे ए एट यहां गाई इस value को put कर देंगे हम कि C में A में या C में जूरुरत नहीं है क्योंकि I1 नहीं चाहिए हमें क्या चाहिए IG चाहिए तो हम IG वली में put कर देंगा IG वली कौन सी है यह हमारी third equation put I2 in equation third तो देखो यह है आपके बाद IG is required में 2-13 I2 है तो I2 की value 126 अब होनों में 821 आ भी आपके पास ठीक है अब आप इसमें न मुल्टिप्लाई कर लो इसको देखो ज़रा 126 को 13 से करो 63 जा 18 326 और 173 वन जा 3 और यह है 126 तो यह 8 7 और 6 13 यह 6 और यह 1 तो देखो माइनस में 1638 अपॉन में 821 आ रहा है 821 LCM लोगे तो 2 1 दा 2 4 2 दा 4 क्योंकि यह 1 है ना 821 आए 821 को 2 से मुल्टिप्लाई कर रहे है हम तो 821 यह 16 यह आएगा और माइनस यह 1 हो गा 1 इंटू 1638 तो 1638 आएगा तो यह आगा आपके बाद 4 अपॉन में 821 आप देखो यहां क्या है कहानी यह वैसे तो अंसर आगया आपका आईजी आगया इतना एंपिर में आ रहा है ठीक है अब देखो मैं क्या करना इसको डिवीजन हो जाएने तो मैंने क्या किया यह 1000 से उपर मुल्टिप्लाई कर दिया 1000 से नीचे मुल्टिप आप करोगे तो यह आएगा आपके बाद 3, 2, 8, 4, 10 में से 4 गया 6, 9 में से 8 गया 1, 9 में से 2 गया 7, फिर एक 0 लगाओगे तो यहां पॉइंट आजाएगा, फिर यह 8 पे जाएगा करके देख देना आप, 8 पे करोगे तो यह 6, 5, 6, 8 बनेगा ठीक है और यहां से आपके इसका तो यह आएगा, 5, 7, 4, 7, तो यह 10 में 7 गया, 3, 1 बचा तो 11 में से 4 गया, 7 और यहां पर 8 बचा तो 8 में से 7 गया, 1, 1, 7, बस इतना बहुत है देखो, अब में कहानी सम्दो जाएगा यहां पर, 4.87 अपन में क्या है, निच्छे 1000 है और यह एंपियर में है, ठीक है, अब इसको जैसे 1000 यह हटा होगे, तो point कहां shift हो जाएगा, 3 इधर shift हो जाएगा, 1, 2, 3, मतलब अगर मैं इसे ampere में लिखूंगा तो यह आएगा, 00487, point यहां, point 3 इधर shift हो जाएगा, ampere में, ठीक है, लेकिन मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, देखो, 4.87 इंटु में, य 10 की बाइब थ्री है ना नीचे, उपर जाएगे 10 की बाइब माइनस 3, भी थाउग लेंट को क्या लिख सकते हो, 10 की बाइब 3, उपर जाए 10 की बाइब माइनस 3, तो यह ampere में, अब इसको मिली में करना है, 4.87, 10 की बाइब माइनस 3 का होता है, हमारा मिली, तो इसको मैंने म मुश्किल नहीं था इन क्वेश्चन में, ठीक है, देख के डरना भी नहीं है, देख लो आपके सामने कितना सिंपल, 10 वाला मैथ है, यह नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, बस आपको यह लूप चलानी आनी चाहिए, कैसे हम इक्वेशन बराने है, बहुत ही सिंपल थी है, कर भी यह लोगे सो, ओके थेंक्यू